कि अपने यूटूब चैनल आई पीए स्काइड में तो डियाई कि आज आज आपकी लास्ट सीरीज रहेगी यानि कैस लेट डियाई इसके बाद हम arithmetic के topic स्टार्ट करेंगे जैसे कि percentage तो percentage से स्टार्ट करेंगे या या डियाई की आफनी दो क्लास हैं एक आज होगी एक कलोर होगी ठीक है इसके बाद D.I.E. कि आपकी complete हो जाएगी फिर हम arithmetic को cover करेंगे जिसकी भी जो भी doubt होगी तो कल या आज आप comment section में बता दीजिए अब तक जितना भी अपने slaves cover किया है उसमें किसी को कोई भी doubt हो cash late D.I.E. most important है कह सकते कि सबसे ज़्यादा important upcoming exams में upcoming जितने भी bank exam में उसमें सबसे ज़्यादा important role play करेंगी क्योंकि pattern change हुआ है cash late D.I.E.E. भी हमें देखने को मिली है ये D.I.E.E. actual में होती क्या है तेकि cash late D.I.E.E. complete paragraph आपको given होता है paragraph में आपको complete data given होता हूँ data भी दो तरह ऐसे बनाया जाता है एक percentage value based और एक होता when diagram based percentage और when diagram ये दो main type कह सकते हैं आपके cash late D.I.E.E. जो हमें exam में देखने को मिलते हैं तो one by one इन चीजों को समझते हैं कि percentage value based पहले percentage आपको word से पता लग रहा है percentage इसमें आपको परतिशत का use हुआ हो मान लीजिए complete paragraph given होगा उसमें आपको कहा देंगे कि किसी भी particular city है उसकी total population है आपके पास 1000 ठीक है यानि ये जो भी data होगा ने एक paragraph में यानि full to full एक language में आपके पास given होगा ऐसे paragraph बना के वो आगी question में आपको कराऊंगा समझ आ जाएगा आपको ठीक है यानि एक paragraph में आपको बताया जाएगे कि किसी भी एक particular सहर में आपके पास total population 1000 मान के चलिए 1000 है ठीक है उसमें आपको दे देगा कि male और female का जो ratio है वो है 7 ratio 3 ठीक है 7 ratio 3 है तो हमें पता लग गया male कितने हो जाएगे 700 female कितने हो जाएगे 300 ठीक है क्योंकि total population 1000 थी 7 और 3 में इसके बाद आपको कहा देगा कि male में literate है वो 60% है और illiterate है वो 40% है यानि कि इसके 60% क्या है literate है तो इसके 60% कितने हो जाएगे 420 और illiterate यानि जो कह सकते हैं literate और illiterate का मतलब पता होगा आपको वहीं तो यहां पर आगर 40% illiterate है तो यानि कि इसका 40% 280 यानि कि इस तरह से आपको जो भी data given होगा न सारका सारा percentage में जैसे क यहाँ पर ratio के पाद percentage का use हुआ यानि कि maximum से maximum जो values है आपको percentage की दी होंगी यानि कि इसका इतना परतिशत illiterate है illiterate है इसके अलाव आपको male और female की जो percentage है न जो मैंने यहाँ पर दी इसमें ये भी दे सकता था कि 17% male है और 30% आपके पास female है यानि कि जितना भी आपको paragraph given होगा यानि complete paragraph given होगा उस paragraph में percentage का use हुआ होगा तो उसको percentage value based कह सकते हैं इसके अलावब सबसे ज़्यादा important जो role यहाँ पर play करेगी वो करेगी fractions value मैं starting से कहता आ रहा हूँ कि इन चीजों को याद रख लो ये चीज़ आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगी upcoming chapter है percentage उसमें तो मैं कराऊंगा एक basic सीज में आपसे पूस्ता हूँ ये चीज़े क्यों help करेंगी आपको मैं चोटा से example देता हूँ यापे मान लीजी आपके पास दे दे कि यहाँ पे total जो male है वो आपके पास 600 है ठीक है मान के चलिए 600 male दे दी आपको उसमें से आप से कहा कि 16 से 2 बटा 3 परतिशत इसमें से literate people है literate male है तो आप क्या करोगे कि ऐसा तो नहीं है कि आप ऐसे निकालतो फिर हो कि 16 से 2 बटा 3 परतिशत है किसका 600 का है तो ऐसा करोगे तो टाइम लगेगा मैं औरली बता हूँ 16 से 2 बटा 3 परतिशत की fraction value होती है एक बटा 6 एक बटा 6 यानि इसका 100 हो जाएगा तो यह आप mind में calculate कर लोगे तो fractions value आपकी बहुत जादा help करेंगी percentage value based आपको पता लग गया यानि जो data आपका percentage पर आदारी तो percentage पर based हो clear है बताइए अगर इसके लावा कोई doubt हो तो अब आती है when diagram waste when diagram का मतलब क्या होता है इसमें मैं 2 तरह की चीज़े include करूँगा एक तो 2% based ठीक है यानि कि कई बार data होता है कि A और B के बार में ठीक है तो एक when diagram आपका इस तरह से बनता है ठीक है ये माल ये मैंने A है ये है आपका B इसमें case बनते है अगर मैं आपसे कहूँ कि only B को माल ये आपकी पास complete जो data है माल लीजिए यहाँ से मैं आपको example के तरह समझाता हूँ कि आपकी पास thousand है ठीक है thousand percent है यहाँ पे person की माल लीजिए या फिर कुछ भी माल लीजिए यानि thousand marks है ठीक है marks माल लीए कि कोई भी दो student है exam देने जाते हैं उनको total marks मिलते है 1000 ठीक है इसमें से मैंने कहा कि इसमें से 60% B को मिलते है ठीक है B को मिलते है इसका 60% बता दोगे ना आपको B को कितना मिलते है तो इसी तरह से तो यह जो अगर मैं बात करूँ only B तो only B का क्या हो जाएगा कौन सा data हो जाएगा यह data हो जाएगा only B का जो मैं यहाँ पे जो आपका मैं share कर रहा हूं ने यहाँ पे लिख रहा हूं ठीक है यह हो जाएगा only B ठीक है अगर only A की बात करूँ तो only A वाला यह हो जाएगा यहाँ तक यह portion है ना यह वाला सारा data आपका क्या हो जाएगा only A हो जाएगा ठीक है और वो क्या था only B अगर मैं both की बात करूँ both means यह वाला जो data है बीच में है ठीक है यह वाला है जो data है वो क्या हो जाएगा both A and B ठीक है तो यह आपका एक when diagram बनता है two based यानि 2% based एक 3% based भी बन सकता आपका जिसमें 3 diagram हो बस फरक कुछ नहीं उसके मंदर उसके अंदर बस फरक इतना है इसमें 3 diagram स include हो जाएगे यह हो जाएगा आपका A यह हो जाएगा आपका B यह हो जाएगा C अगर मैं only A की बात करूँ तो यह हो जाएगा आपका क्या only A clear है अगर only B की बात करूँ तो आपका only B और अगर मैं only C की बात करूँ तो ये वाला data only C हो जाएगा, अगर मैं बात करूँ यहाँ पर only A and B, sorry only A and B की बात करूँ तो कौन सा होगा, तो ये वाला जो data देख रहे हो ने, ये वाला, ठीक है, इसमें सिर्फ A और B हो, तो only A and B ये हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि only और इस सकर के cases में सबसे जाज़ा दिक होती है, अगर मैं only A और C पूछू तो कौन सा होगा, तो ये वाला जो data है, only A and C हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरह से अगर only A, only B, C, जो भी पूछे, वो आप बता सकते हो, तो एक होता Venn diagram based, एक होता percentage based, यह मैं इसका basic बता दिये, जब आप questions करोगे, आपको समझ आ जाए था, तो उस ताइम तक मैंने complete course करवाय था, यानि कि SPAPO के previous course में, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हो, जितने भी tough level की DIA है, means level की DIA, मैंने cover करवार की है, means में जो आएंगी, वो SPAPO के आप pre-expected करना कि प्री में आ सकते हैं, तो वो course भी आप देख सकते हो, अब बात करते हैं bar graph, line graph में, कि आपके पास table बना दिया, bar graph बना दिया, line graph दे दिया, pie chart दे दिया, उसमें data होता था, लेकिन इस condition में क्या होता है, कि आपको data खुद ही खुद find out करना पड़ेगा, खुद ही बनाना पड़ेगा, कि यहाँ पर कैसे values हम निकाल सकते हैं, जैसे कि आपका puzzle में हो complete जो number of people हैं, वो जाते हैं, कहाँ पे, किसी भी particular mall में, ठीक है, तो यानि आपको क्या mention कर दिया, कि किसी भी 4 दिन, यानि एक अफ़ते में 4 दिन कोई भी number of people है, वो किधर जाते हैं, mall पे, ठीक है, अब आगे क्या कर रहा है, total number of people went for mall in Thursday is 600, यानि Thursday को जाते हैं 600, हमें पता लगे, 4 यहाँ पर day given है, तो मैं यहाँ पर table बना सकता हूँ न, जैसे कि Monday, क्योंकि यह पूरा paragraph पढ़ोगे न, तब आपको समझा जाएंगे, जैसे कि Thursday, Tuesday, Thursday यह जो data given है, तो Monday, Tuesday, ठीक है, Wednesday, इसके बाद Thursday, तो यह आपके पास data given है, इसने क्या कहा कि जो Thursday को people है, वो कितने यह 600 है, तो मैं यहाँ पर mention कर देता हूँ कि Thursday को हमारे पास 600 है, अब क्या कहा है, the ratio of the total number of the people went for a mole in Tuesday, Wednesday and Thursday is 2 ratio, 3 ratio, 4, यहाँ पे number of people, जो आपके Tuesday, ठीक है, यहाँ से ध्यान से देखना, Tuesday, Wednesday और इसके अलावा Thursday, ठीक है, यह data आपको given है, इसका ratio given है, 2 ratio, 3 ratio, 4, यह ratio given है, और ह हमें पता है कि जो Thursday की value आई थी, आपकी 600 थी, यहनि Thursday को आपको data given है, 600, यहनि इस 4 point की value हमें पता है, 600, तो एक की निकालोगे, तो 600 बटा 4 कर दीजिए, 15, 60 होते हैं, यह 150, ठीक है, हमें पता लग गया, यहाँ पे 1 point की value 150 है, तो Tuesday को कितने आएंगे, 150 दूनी, 300, तो लावा, Wednesday को 15, 45, यहनि 450, तो Wednesday को कितने आजेंगे, 450, अब आगे क्या कहा रहा है, वो देखे, total number of people went for mall in Monday is 40% of the total number of the people went for mall in all the given days, इसने क्या का कि Monday को जो people जाते है, mall में, वो 40, 30 होते है, total number of people के, जो इन सभी दिन में मिला के जाते हैं, समझे data को, कि मतलब जो सभी दिन में म इसका मतलब है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday को मिला के, total number of people, जितने जाते हैं, मूवी देखने, जो mall में जाते हैं, उसका कितना प्रतिसद, 40%, अब दिक्कत कहा आएगे, कि Monday का नहीं है, हमारे पास, Monday का होता, तो हम सभी का सम करके, तो हमें निकालने की ज़रूत क्या थी, क्योंकि इसने क्या यहाँ पर लगाने पड़ेंगी, वैसे ही चीज़े आपको यहाँ पर अप्लाई करने पड़ेंगी, अगर 40% है, Monday को है, तो बचा हुआ क्या होगा, Tuesday, Wednesday, Thursday को, यानि 60%, यानि जो ये value है, Tuesday, Wednesday, Thursday की, वो 60% है, तो इन सभी का सम कर लो, ठीक है, इन सभी का मतलब, 300, 600, 900, 900, और चालिस पर 30, तो 20 दूनी 40, 20 ये, 60, अब 3 से calculate करोगे, 3, 4, 12, 3, 5, 15, 0, 450 दूनी कितना होता है, 900, यहनि 45, दूनी 90 होता है, 1,0 as it is कर दी, तो Monday की हमें पता लग गया, 900, तो ये था easy, इसलिए आपको थोड़ा से आपका जल्दी हो गया, बाकी, time and work based, ठीक है, यानि जो arithmetic के topic होते हैं, time and work हो गया, ठीक है, pipe and system हो गया, time, speed and distance, boat and stream, जितने भी arithmetic topic है, सारे के सारे बेस्ट एक puzzles में, यानि कहा सकते हैं, paragraph based आपसिट कैसले डियाई, पूछी जा सकती, pre exam में, expected है, क्यों है, previous year में, pre में भी आपकी डियाई आ गई थी, कैसलेट, आप IVPSP उठा के देख इन से अभी आपको idea लग जाएगा, कि pre में भी कैसले डियाई आने लगी, पहले mains में इसको include करते थे, ठीक है, चलिए, अब questions को करते हैं, one by one, जो भी अपने data निकाला है, मैं एक table में mention करके next आपको डाल देता हूँ, यानि कि यहाँ पर मैंने डाल दिया, कि Monday को कितने people थ अब questions को देख क्या करा है, find the total number of people went for a mole in all the given days together, यानि total number of people से बताने हैं, जो सभी दिन मिलाके, moles में जाते हैं, तो यहाँ पे आप औरली solve कर सकते हो, 900 प्लस 300, कितने होते हैं, 1200, ठीक है, 1200 प्लस 450, यानि 1650, 1650 प्लस 600, यानि 2250, तो option number B आपका right answer रहेगा, तो वहीं है, आपको arithmetic ways दे सकता है, probability, calculate DI में, इस तरह की चीज़े आपको देखने को मिलेंगी, चलिए, question number second को try कीजिए, क्या कह रहा है, total number of people went for a mole on Monday is approximately what percent of the total number of people went for a mole on Tuesday, यानि आपको यह compare करना कि जो people है Monday को जाते हैं, वो approximately कितने परतिशत होंगे, जो Tuesday को जाते हैं, अब देखें, Monday औ आपको calculate करके दिखाते हैं, इसने कहा कि जो Monday को जाते हैं, वो Tuesday के comparison में कितने होंगे, तो 900 जाते हैं, Monday को Tuesday को जाते हैं, 300, percentage निकालने के डिवाइड वाई 100, multiply by 100, 300 एकम 300, 300 ती है 900, 100 ती है 300, यानि 300 प्रतिसत हो जाएगा, आपका right answer, तो यहाँ पे कौन सा है, option number D, आपका right answer हो जाएगा, clear है, बाद वाले questions कुछ नहीं है, दिक्कत आता सबसे पहले कि आपको soul कैसे करना है, आप question number third क्या कहा रहा है, तेखिए, if the ratio of the total number of men, women, children went for a mole in Wednesday and Monday is 4 ratio, 5 ratio, 6 and 9 ratio, 10 ratio, 11 respectively, then find the difference between the total number of men went for a mole in both the days, to that of the total number of the children went for a mole in both the days, आपको देखिए, सबसे पहले, men, women or children का ratio जो given है, awareness day को अलग से है, और Monday का अलग-अलग given है, यहाँ यहाँ पर men, women, children का आपको अलग-अलग data file out करना पड़ेगा, इसके बाद question में आपसे पूछा है, कि difference बताना है, men का और आपका, किसका, children का दोनों days के बीच में, ठीक है, नहीं सबसे पहले हमें क्या निकालना प 4 ratio 5 ratio 6 था, यानि कि आपके पास Monday को आपको पता है, sorry Wednesday को आपको पता है, total कितना values आपके 450, यानि कि इन सभी का sum किसके equal है, 450, तो 6 plus 5, 11, 4, 15, यानि 15 points की value किसके equal है, 450 की equal है, तो 1 की निकालोगे तो 450 बटा 15, 15, 15, 15, 15, 35, यानि 1 point की value होगी 30, हमें men और children सही है, तो men यहाँ कितने हो जाएंगे 30 का, 120, क्योंकि 1 point की value 30 है, तो 4 की हो जाएगे 120, children's 1 की 30 है, तो 6 की कितने हो जाएगे 180, ठीक है, यह हो गई आपकी किस day की वाद, Wednesday की, ठीक है, यह Wednesday का data है, confuse मत होना, Wednesday का आगया, फिर आपको Monday का भी तो चीए ना, तो Monday का भी निकालते है, दिक्कत क्या ह है, men, women, और children's, इनका ratio देख लीजे कितना था, मंडे का 9 ratio, 10 ratio, 11, अब आपको पता है, मंडे को कितने जाते हैं, 900, यानि कि 11, 9, 20, 10, 30, इन 30 point की value किसके equal है, 900 के equal, ठीक है, यह 30 point की किसके equal है, 900 की equal है, तो 1 का निकालोगे तो कितना होगा, 900 बटा 30, 0 से 0, 3 एकम 3, 3 थिया 9, यानि एक point की value आपके पास 30 है, आपको निकालने किसके, man के, तो man कितने है, 9, तो 30 की 9 से करोगे, कितना हो जाएगे, 30 निमा, 270, ठीक है, यानि क्योंकि 3 निमा 27 होते हैं, ठीक, अब children's के निकालोगे, तो 11, 33, यानि कितना हो जाएगा, 330 हो जाएगा, clear है, हमारे पास children's और man's अलग अलग आगे, दोनों दिन में, आपको क्या बताना था, कि man और children's के 20 difference, तो Wednesday को man है 120, और Monday को है 270, इनका सम कर दो, man यानि 120 प्लस 270, एक तरफ लियाओ, तो कितने बन जाएगे, 120 प्लस 270, आपके बन जाएगे 390, अब children's को एक तरफ लिख लो, 180 थे आपके Wednesday को, और य इनके बीच का जो difference आपको ओरली दिखाई दे रहा है, कितना आएगा 120, तो option number A आपका right answer रहेगा, डेटा तो बाद वाला तो आप easily solve कर लोगे, दिक्कत होती है सबसे पहले कि कैसले D.I.E. में वो paragraph कैसे solve करें, concept clear रखना, आपके basics clear रखना, अगर आप basics clear रखना, अगर जाना सबसे important बात यही है, क्योंकि basics और concepts, यह based सबसे ज़्यादा कहते हैं, सबसे ज़्यादा important रहेंगे, क्यों रहेंगे, यह हर वीडियो में मैं बता चुका हूँ, क्योंकि जो D.I.E. आती है, सारी की सारी arithmetic based आती है, जो basics के based आती है, 45 minute होती है mains में, अगर आपको पता ह तो, 45 minute questions कितने होते हैं, 35, परी में, 25-20 minute questions कितने होते हैं, वहीं 35 questions, difference क्या है फिर इन दोनों के बीच में, difference कुछ भी नहीं है, सिर्फ अपनी-पनी सोच का difference है, बाकि इन के बीच में कुछ नहीं है, क्योंकि अगर concept clear है, तो इनको कर लोगे, concept clear नहीं है, तो आप first जाओग जाते हैं, the total number of the people went for more on Wednesday, यानि कि Tuesday को जाते हैं, वो कितने परतिसात कम रहते हैं, Wednesday के comparison में, तो आपको पता है, कि हाँ पे सबसे पहले मैं Tuesday की बात करूँगा, ठीक है, तो Tuesday को कितने जाते हैं, table में देखिए, 300 people जाते हैं, इसका किसके साथ compare करना था, Wednesday के साथ, तो आपको औरली भी बता सकते हो, 50, 150, 150, 150 ती है, 450 होते हैं, तो कि 0 से 0 से काटने के बाद 15, 15, 15, 15, 45, वो भी बता दूगे, 1 बटा 3 किसकी fraction value होती है, 33 सहीं 1 बटा 3 पर 30, यहीं आपका right answer रहेगा, अब option में देखो, approximately कहा था ना इसने, तो यहीं 35 आपका right answer रहेगा, that's it, इतना ही आ समझ ना आए, चितना जाद आप practice करोगी, धीरी धीरे चीज़ा आपको उतनी जादा easy लगने लगेंगी, question number 5 है, daily की तरह आपके लिए homework है, आप सभी को बता है, कि easy question है, जादा इसमें कुछ hard है नहीं, पहले भी, मैं कहूं तो equation ratio अभी अभी जस्त आपने देखा था, उस ठीक है, moderate प्लस hard इन दोनों की series करेंगे, कल 5-5 questions यानि एक set आपका moderate का, एक set आपका hard का, और आपकी जो complete DI खतम हो जाएगी, मैं कहूं तो almost आपके 25 marks का काम हमारा यहाँ पे complete हो जाएगा, कल तक, क्यों हो जाएगा, क्यों कि देखें, 10 number के अगर DI आती है, आपकी 15 number के number series, quadratic equation, simplification, approximation आते हैं, 25 number हो गए, 10 number के आपके सिर्फ arithmetic बसती है, arithmetic कही न कहीं दस नहीं, जादा हो जाएगा, क्योंकि DI अगर आती है, arithmetic based concept clear हुए, तो उनसे भी कर लोगे, दिक्कत नहीं है, एक एक चीज़ आपको अच्छे से explain करेंगे, हर एक चीज़ अब जो आपके topics आने वाल subscribe कर लीजिए, और share करते रहना, ताकि जो student है, coaching afford नहीं कर पाते हैं, यानि, जो students के पात इतना, मतलब education system नहीं है, जैसे कि, कुछ student ऐसे भी हैं, जो गाउं में रहते हैं, ठीक है, तो वहाँ तक एक तरह से कह सकते हैं, कि उनके लिए coaching जाना ही possible ना हो, कुछ conditions ऐसी भी होती तब तक के लिए, thank you, मिलते रेक्स वीडियो